क्योंकि आपके भाई की हैरियर जो है वो अभी सर्विस सेंटर में हमेशा की तरह कम से कम साथ दिन लगेंगे बोलाएं क्योंकि सिंबा जी ने उसकी फायरिंग खा लिए में वायरिंग और में वायरिंग खाने के बाद अंदर का जो सर्किट होता है कुछ करना सही नहीं है गाड़ी नहीं है एकदम तो लफड़ा हो जाएगा तो उन्होंने डिसाइड कि पूरी बदलनी पड़ेगी मतलब पूरी की पूरी वायरिंग बदलने में कम से कम चार दिन जाएंगे ऐसा वो बोलें मैंने बूला ठीक है कि इतने की वायरिंग उननों बता मैंने बोला कि वायरिंग लेके जो बाइक आने वाली है वो भी उसके साथ फ्री है यह दोनों का भाव है या फिर कैसा क्या है विशे बताओ तो उन्होंने बोला नहीं नहीं यह वायरिंग के साथ बाइक भी नहीं मिल रही आपको बस वायरिंग ही है जो आपको चेंज करन के 67,000 है मैंने बोला इतना महिंगा क्यों तो उन्होंने बोला गाड़ी महिंगी तो उसका सामान भी महिंगा अगर इसकी जगा आप अल्टो लेते तो वही वायरिंग आपकी कि छे संती हजार में हो जाती मैंने विचार किया फिर मैंने आपको रोका और मैंने अपने सब पाड़ के उसको भिख नहीं कुछ करो catching twenty कॉछ करो बहुत पढ़तो उन्हों ने बोला पिंशुरेंस का विश्य देखा अरे इंशुरेंस भी वहुंदहें यौ ने एक आ इतनी खुश्य का अब भी ठीक करके देद ऑर उन्होंने सचमें ठीक करे दिया उन्होंने वोचीज इंशुरेंस में डाल दिय और है अपने 67,000 में बचने वाले मैक्स हजार दो हजार का खर्चा आएगा उससे जाद में आएगा और गाड़ी मतलब इंस्यूनस क्लेम होने में बैटे थे जो सर लोग उनके वज़े से हुआ उसके बाद गाड़ी को आगे से स्क्राइच आया था वो कहां से आया क्यों आया कुछ आइडिया नहीं गाड़ी गई फिर से तीन दिन के लिए कलरिंग पेंटिंग और उसके बाद हमारे सिंबूडी ने फिर से वायर काटा था कड़ता था फ्रस्ट टाइम उसके बाद वो फिर से गई ती सर्वीस कराने उसके बाद हो रिपेर हुई फिर सिंबूडी बोला नै कैसे रिपेर कर किया है तू मैं और तोड़ेगा सिंबूरी गया सिंबूरी ने फिर से तोड़ी और इस बर सिंबूरी ने प्रापरली तोड़ी इस बर सिंबूरी ने सारे सौकेट जला आए जी हाँ और उसके मकसद में हो कामयाब हो चुका है साथ दिन के लिए गाड़ी अंदर अब गाड़ी वापर जा के आने वाली है गवान के हाथ में गाड़िये लेकिन ये सारा जो दर्ध है ये इन दो दिनों में मैंने आपको बताया कि ओर आल ये दर्ध है